बेसिकली process के अंदर मान लेते हैं मारुति, अगर मैं मारुति कार की बात करूं, अब कार बनाना एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। कार ऐसे नहीं कि एक जगह पे आपने फटाफट सब कुछ कर लिया। कार बनाने के लिए एक जगह होगा जहां पे इसका पूरा का पूरा एक, मैं उसको बॉक्स बोल देता हूं जिसे ढांचा बोला जाता है, यानी बॉडी बनाया जा रहा होगा। एक जगह पे उसका इंजन बनाया जा रहा होगा, एक जगह पे उस पे टायर लगाया जा रहा होगा, एक जगह पे उस पे पेंट किया जा रहा होगा, एक जगह पे उस पे टेस्टिंग किया जा रहा होगा। तो हर कोई ऐसा नहीं है कि एक ही जगह होगा, इसका ना हम डिपार्टमेंट एक अलग कर देंगे। सर इसका एक डिपार्टमेंट अलग होगा, इसका डिपार्टमेंट अलग होगा, इसका डिपार्टमेंट अलग होगा, इसका डिपार्टमेंट अलग होगा, और हर कोई अपने काम में स्पेशलिस्ट होगा। एक process होगा। सबसे पहले हमने ये तैयार किया, जिसको मैंने बोला सबसे पहले भैया ये काम करो, जिसको नाम दे दिया process नंबर वन, बन के तैयार हुआ। अब जो बन के तैयार हुआ वो इंजन फिटिंग के लिए चला जाएगा। तो इंजन यहां पे ये वाला क्या होगा, जो बॉक्स बना है, जो हमारा ये ढांचा बन के तैयार हुआ है, ये ढांचा क्या होगा, डायरेक्टली उठ के यहां चला जाएगा। और यहां पे क्या होगा, इसके अंदर इंजन फिटिंग होने लगेगा। जब यहां पे इंजन का फिटिंग करने लग गया, इसको मैंने नाम दे दिया P2। यहां पे पहले वाले जहां पे बन रहा है ना, वहां पे क्या-क्या लगने वाला है सर, यहां पे आपका स्टील लगेगा, यहां पे आपका जो भी इक्विप, अ, अ, प्लास्टिक लगेगा, जहां ढांचा तैयार हो रहा है, कुछ प्लास्टिक की भी बॉडी है, कुछ स्टील की भी बॉडी है, तो यहां पे हमारा मटेरियल लगेगा। लगेगा या नहीं लगेगा? शायद के साथ यहां पे बनाने वाला मजदूर भी चाहिए, तो यहां पे लेबर भी होगा। सर और क्या होगा यहां पे? सर यहां पे मजदूर, लेबर और ओवरहेड भी होगा, बिजली भी लगना है, पानी भी लगना है, सारी चीजें लगना है, तो उसको मैंने नाम दे दिया, यहां ओवरहेड भी लगेगा। और यहां पे वेस्टेज भी होगा सर, अगर बनाओगे तो वेस्टेज, क्योंकि स्टील में से जब भी कोई चीज निकलता है तो वहां पे वेस्टेज जरूर होता है, तो वेस्टेज का मतलब यहां पे वेस्टेज भी होगा। सर वेस्टेज कौन कौन सा होता है, हो सकता है नॉर्मल हो सकता है या फिर एबनॉर्मल, सबकी बात करेंगे एक एक करके। मैं पहले आपको समझा दूं कि क्या क्या होता है। माल बन के तैयार हो गया, यहां पे, यहां पे क्या आया हमारे पास, यहां से इसका जो ढांचा बन के तैयार हुआ, यहां से जो इसका हमारा पूरा एक बॉक्स तरीके का जो भी बन के तैयार हुआ वो यहां पहुंच गया। क्या यहां पे मटेरियल लगेगा?
यहां मटेरियल लगेगा? जी सर, इंजन है तो इंजन भी तो मटेरियल से बना होगा। क्या यहां पे लेबर लगेगा? यस सर। क्या यहां पे ओवरहेड लगेगा? यस सर। क्या यहां पे लॉस होगा? यस सर, नॉर्मल लॉस भी हो सकता है, एबनॉर्मल लॉस। यहां से गया प्रोसेस टू में, इसके बाद हम इसे टायर लगाने के लिए भेज देंगे। तो जैसे ही हमारा ये बन के तैयार हो गया इंजन, इस वाले प्रोसेस को हम उठा के यहां ले जाएंगे, भैया टायर लगा दो। इसको मैंने नाम दे दिया प्रोसेस नंबर थ्री। तीसरे प्रोसेस में क्या मटेरियल लगेगा? लगेगा। क्या होगा यहां पे मटेरियल? टायर होगा। क्या लेबर लगेगा? सर बिल्कुल लेबर लगने वाला है। क्या ओवरहेड लगेगा? बिल्कुल लगेगा। यानी सर इसके बाद जैसे यहां पे टायर लगेगा हम इसको अगले प्रोसेस में ले जाएंगे। हमारा ये टायर लग चुका है और इसे ले जाते हैं हम अगले प्रोसेस में। सर कहां ले जाएंगे अगले प्रोसेस के अंदर? सर इसे नेक्स्ट प्रोसेस में ले जाया जाएगा। ये आ गया पेंट पे। इस प्रोसेस को नाम दे देते हैं पी फोर। अब यहां पे क्या होगा? पेंट होगा। यहां क्या लगेगा? मटेरियल लगेगा। लग रहा है मटेरियल सर, हर जगह मटेरियल। लेबर लगेगा? बिल्कुल। ओवरहेड लगेगा? बिल्कुल सर ओवरहेड लगेगा। लेकिन यहां का मटेरियल कुछ और है, यहां का मटेरियल कुछ और है, यहां का मटेरियल कुछ और है, यहां का मटेरियल कुछ और है। यहां पे बहुत ह्यूज मटेरियल लगने वाला है, यहां पे उससे कम मटेरियल लगेगा, यहां पे उससे कम लगेगा, उससे कम। यानी हमारा एक प्रोडक्ट यहां से बन के निकला। मान लेते हैं यहां पे जो हमने ये ढांचा तैयार किया ये बना पांच सौ रुपए का। ये पांच सौ रुपए का यहां पे गया और इसके अंदर फिर कुछ चीजें प्लस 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 हुआ और ये सात सौ रुपए का यहां बनता है और ये फिर पहुंच जाएगा यहां पे सात सौ। फिर कुछ प्लस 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 हुआ, यहां तक पहुंचते ही कितना हो गया, मान लेते हैं आठ सौ का हो गया। इसके बाद फिर कहां चले जाएगा, ये टेस्टिंग में चले जाएगा। टेस्टिंग कौन सा डिपार्टमेंट है? सर्विस। यहां मटेरियल नहीं लगने वाला है ना। अब हमारा टेस्टिंग डिपार्टमेंट में अगर आ गया तो टेस्टिंग डिपार्टमेंट के अंदर क्या मटेरियल लगेगा? नो। लेबर लगेगा? यस, यहां पे सिर्फ लेबर लगने वाला है। तो प्रोसेस का मतलब क्या है, हमें एग्जामिनर क्या बोलेगा कि भैया आपको एक सामान बनाना है, उसका एक प्रोसेस होगा, उस प्रोसेस को करके दिखाइए। हमसे इतने सारे प्रोसेस नहीं पूछे जाएंगे, हमसे पूछे जाएंगे मुश्किल से तीन प्रोसेस या दो प्रोसेस, और हर प्रोसेस में से आप बताइए कि ये जो प्रोडक्ट बन के निकला है वो कितने का होगा, ये प्रोडक्ट जो बन के निकला प्रोसेस वन में कितने का होगा। यहाँ पे दो तरीके का लॉसेस होने वाला है हमारा, एक normal loss, abnormal loss. Normal loss को भी हम अलग से क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे और एबनॉर्मल लॉस को भी डिस्कस करेंगे। एक बार हम फॉर्मेट को देख लेते हैं कि प्रोसेस अकाउंट क्या है। बहुत सबसे अगर मैं सिंपल चैप्टर बोलूँ ना तो पूरे बुक के अंदर मुझे जो सिंपल चैप्टर लगता है ना, एक तो कॉन्ट्रैक्ट वाला लगता है और एक ये प्रोसेस वाला लगता है। प्रोसेस के अंदर एक मेथड है इक्विवेलेंट, ऑनर्स के अंदर इक्विवेलेंट मेथड के ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रोग्राम के अंदर जो अभी हम करने वाले हैं ये पूछा जाता है, कोई सा भी पूछा जा सकता है, मैं फ्रिक्वेंटली बता रहा हूं। तो सर अगर मैं प्रोसेस अकाउंट का फॉर्मेट की बात करूं तो सर इसको भी मैं बोलूंगा पी एंड एल। देखो मैं आपके सामने प्रोसेस बना रहा हूं, और इतना आसान है ना कि आज ही बहुत सारा पार्ट इसमें कवर अप हो जाएगा। मैंने बनाया एक process account वन या ए बोल लो आप, यहां पर्टिकुलर, यहां यूनिट यानी कितना किलो सामान लगा रहे हो, यहां पे आपका रुपीस कितने रुपए का लगा, यहां यूनिट, यहां रुपीस। मैं एक एग्जांपल खुद का ही बना लूंगा, उसी से कर लेंगे। एक process बन गया, उसके बाद हमें, मैं यहां पे सिर्फ दो process का आपको एग्जांपल लेके दूंगा, या तीन process भी कर ले, फर्क क्या पड़ता है, दो समझ में आ जाएगा तो समझ में आ जाएगा। मैं एक ऐसा एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं जो कि आपको समझ में आ जाए। मान लेते हैं मटीरियल डला, मटीरियल डला और डला हजार किलो और पांच रुपए का एक था। मैंने क्वेश्चन नहीं लिखा, लेकिन मेरी बातों को समझते जाइएगा और अपने माइंड से कैलकुलेट करते जाइएगा। मैंने बोला हजार किलो मटेरियल डाला पांच रुपए का, तो कितने रुपए होंगे सर? ये पांच हजार। मैंने कहा कि लेबर भी होगा सर, लेबर मैंने बोला क्योंकि लेबर का कोई यूनिट नहीं है, मैंने बोला तीन हजार रुपए का लेबर लग गया। इसके बाद मैंने बोला ओवरहेड भी होगा, दो हजार का ओवरहेड लग गया, ठीक है। अब इसके बाद मैंने कहा जब हमने हजार किलो मटेरियल डाला ना, तो जरूरी कभी भी नहीं होता कि हजार किलो आप प्रोडक्टिविटी कर दो, उसमें से कुछ नुकसान हो जाता है, गिर जाता है, फैल जाता है। मैंने बोला पांच परसेंट ना हमारा नुकसान हो गया, पांच परसेंट का नुकसान हो गया, और ये हर बार होता ही है पांच परसेंट। तो लॉस होगा तो बाय साइड में आ जाएगा बाय, और इसको मैं नाम दे दूंगा जो हर बार होता है उसे बोलते हैं नॉर्मल लॉस। पांच परसेंट मतलब किसका, इसका पांच परसेंट, that is आपका फिफ्टी। अब कई बार नॉर्मल लॉस बिक जाता है और कई बार नॉर्मल लॉस नहीं बिकता। जैसे मान लेते हैं कि मैं अपने काम में केरोसिन ऑयल का इस्तेमाल करता हूं, नॉर्मल लॉस का मतलब गिर जाता है। तो अगर मेरे से दो परसेंट केरोसिन ऑयल गिर गया तो क्या उसे बेच पाऊंगा मैं? वो तो गया। लेकिन अगर मैं प्लास्टिक या स्टील से प्लेटें बना रहा हूं, उसमें दो परसेंट का नुकसान होगा तो कुछ स्क्रैप मेरे हाथ में होगा, वो बिक जाएगा किलो के भाव से। तो दोनों तरीके से हो सकता है, यानी जो लॉस हुआ है, लॉस कैन बी रियलाइज और नॉट, दोनों पॉसिबल है। अगर लॉस बिक गया तो इतना महंगा नहीं बिकेगा, कौड़ियों के भाव बिकेगा, कूड़े के भाव बिकेगा। मान लेते हैं मैंने बोला मेरा नॉर्मल लॉस पचास पैसे के हुआ और एक रुपए के हिसाब से ये बिक जाएगा।
एक रुपए के हिसाब से, क्योंकि मैंने कितने पांच के खरीदा था और एक के हिसाब से स्क्रैप में बिक गया, तो नॉर्मल लॉस से मेरा इनकम कवरिंग हो जाएगा कितना, पचास। समझ रहे हो बात? इसके बाद मैंने बोला कि भैया अगले process में तो जाने हैं, ऐसा नहीं है कि जितना माल बना लिया ले भाई अगले process में जाए इसके अंदर सामान ले ले, नहीं, जितना अगले process से मेरे पास डिमांड आएगा उतना ही मैं भेजूंगा। अगले process से मैंने बोला 600 यूनिट भेज भाई, काम जरूरी है। किसने बोला? process बी ने बोला। क्या बोला कि कितने भेज तू मुझे मेरे पास यूनिट, तो मैं 600 यूनिट बना के भेजूंगा या रॉ मटेरियल भेज दूंगा मैं बना के। तो 600 यूनिट उसने मंगवाया है तो मैं लिख दूंगा बाय नेक्स्ट process, यानी मैं लिख दूंगा ये भेज दो भाई process बी में। बाकी का जो है हमारा क्या बच जाएगा, क्लोजिंग। क्या बच जाएगा, क्लोजिंग। तो यानी अगर मैं 600, टोटल कितना था मेरे पास 1000, जवाब दीजिएगा, 1000 में से 50 खराब हो गया, 600 अगले में चला गया, तो क्लोजिंग कितना बचा। अब बात आता है चैलेंज के सर अमाउंट क्या होगा। तो वेरी सिंपल, आप टोटल कर लीजिए इसका, टोटल करने के बाद कितना आया आपका दस हजार, आपका दस हजार रुपए का टोटल आया, उसमें से आपका पचास रुपए का रिकवर हो गया। तो और ये बन पाया, मैं एक दूसरा एग्जांपल लेता हूं, आप मुझे बताना, सिंपल सी बात है, या इसी को ले लेते हैं। चलिए, मेरा दस हजार खर्चा हुआ और मैं बनाने में कामयाब हो पाया दस हजार, एक हजार यूनिट बनाने में कामयाब नहीं हुआ, सिर्फ मैं बना पाया हूं। क्या आप मुझे जवाब दीजिए, क्या सर मशीनरी का भी यूज तो हो सकता है? बिल्कुल मशीनरी का यूज होगा, लेकिन मशीनरी का डेप्रीसिएशन खर्चे में काउंट होगा, ना कि फुल मशीनरी का यूज होगा, ठीक है ना। अब मुझे ये बताइए, दस हजार रुपए खर्च हुए हैं और मैं कितना प्रोडक्टिविटी कर पाया हूं, सिर्फ और सिर्फ मैं प्रोडक्टिविटी कर पाया हूं नौ सौ पचास। क्या मेरे पॉकेट से आप सोच के बताइए एक्चुअल दस हजार ही खर्च हुआ है या दस हजार से कम खर्च हुआ है या दस हजार से ज्यादा खर्च हुआ है? खर्चा दस हुआ लेकिन उससे कुछ हमें मिला भी तो, बेच के मिल गया। यानी अगर मैं बोलूं ना मेरे पॉकेट से कितना निकला है, तो जवाब होना चाहिए सर आपका निन्यानवे सौ पचास रुपए आपके पॉकेट से निकले, जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ मात्र कितने यूनिट बना पाए हो, नौ सौ पचास। सर ये नौ सौ एक, नौ सौ पचास कैसे आए ये बताओ एक बार। नौ सौ पचास भाई हजार यूनिट बनाए थे, उसमें से पचास तो लॉस ही हो गए, तो नौ सौ पचास बचे। यानी अगर मैं निन्यानवे सौ पचास पचास डिवाइडेड बाई नौ सौ पचास करूं तो दस पॉइंट फोर सेवन एक यूनिट का कॉस्ट आ रहा है। इसका मतलब सर इसकी बात करें तो 600 इंटू में 10.47, अरे 600 इंटू में 10.47 यानी बासठ बयासी। तो सर बासठ बयासी का ये हो गया। और बैलेंसिंग फिगर इसको ले लो, एग्जैक्ट कभी मैच नहीं होगा, ये दस हजार है ना टोटल, इधर वाला टोटल, टोटल इधर दस हजार, तो दस हजार में से माइनस पचास और माइनस बासठ बयासी, तो ये आ गया हमारा छत्तीस अड़सठ। पहले देखिए यहां तक समझ में आया ये। अब ये अगले प्रोसेस में जब जाएगा तो यहां पे क्या आ जाएगा, हमारा सामान आया है भाई process ए से, कितना सामान आया है process ए से, 600 यूनिट, कितने रुपए का। ये सीक्वेंस कंटिन्यू चलता रहेगा, जितने मर्जी प्रोसेस बनवा लो मुझसे। फिर यहां पे क्या लगने वाला है, टू मटेरियल, मान लेते हैं अब यूनिट नहीं लगा, अब 5000 का लग गया। फिर क्या लगेगा हमारा ओवरहेड, मान लेते हैं 2000 का लग गया। मैंने कहा भैया इसके अंदर से सारे यूनिट जितने भी है ना, उस सारे यूनिट को बेच दो, बेच दो। तो बेचने का काम पता है ट्रेडिंग अकाउंट से होता है, यहां से तो बिकेगा नहीं, ट्रेडिंग से। तो हमारा कितने यूनिट, और कोई लॉस वगैरह नहीं है, मैंने कहा कोई लॉस नहीं हुआ, सब कुछ एकदम ठीक ठीक काम हुआ है। तो टोटल अगर मैं देखूं तो सात और छह तेरह हजार, यानी 600 यूनिट बना और तेरह हजार बयासी। अगर बेच दिया तो यहां पे लिख देंगे सोल्ड। अभी मैं सिर्फ सोल्ड लिख रहा हूं आपको समझाने के लिए, सोल्ड लिख दिया, कितने यूनिट बेचे 600, तेरह हजार। बाकी मैं बाद में टर्म्स को चेंज करूंगा, दो सौ बयासी। न्यू चैप्टर है ये प्रोसेस, बेसिकली इस चैप्टर का नाम है हमारा process and joint product and by product, पूरा नाम है। पहले वाला ये समझ में आया? पहले बताइए फॉर्मेट समझ में। अभी मैंने सिर्फ एक बेसिक बेसिक सा आइडिया लिया है कि सर प्रोसेस क्या होता है, कुछ सामान हम एक प्रोसेस में बनाते हैं, उसको और फिनिशिंग देने के लिए अगले बार कहीं और ले जाया जाता है, उसको और फिनिशिंग देने के लिए कहीं और ले जाया जाता है। तो जो इन तीनों जगह पे जा रहा है तो उसके अंदर कैसे कैसे खर्चे बनते हैं और उस हिसाब से हम बना के चलते हैं। अब मैं इसको ना एक फॉर्मेट जो मैंने ये कराया, ये तो मैंने ऐसे कराया, अब मैं इसको क्या करता हूँ एक फॉर्मेट बना के समझा देता हूँ कि क्या क्या हो सकता है। इसको मिटा देते हैं, ठीक है ना।
मिटा देता हूं मैं, एक फॉर्मेट के फॉर्मेट में लेके चलने वाला हूं। सर फॉर्मेट का मतलब सर प्रोसेस में सबसे पहले आएगा मटेरियल, या फिर मटेरियल के जगह पे इनपुट भी लिखा जा सकता है, और यहां पे आएगा यूनिट जितने भी बोलेगा, और यहां पे क्या आ जाएगा उसका कॉस्ट, और फिर यहां पे क्या आएगा लेबर, जितने का लेबर होगा यूनिट में तो नहीं होगा इसमें होगा। फिर क्या आएगा यहाँ पे ओवरहेड, कोई भी एनी काइंड, ओवरहेड का मतलब एनी काइंड ऑफ एक्सपेंस, जिन बच्चों की पहली क्लास है उनको भी समझ में आ जाएगा। ओवरहेड क्या होता है, जो पी एंड एल के अंदर जितने खर्चे दिखाते थे ना, ट्रेडिंग में दिखाते थे, वहां पे उस खर्चे को उस नाम से बोल दिया जाता था। कॉस्टिंग में उन सभी खर्चे को मिला जुला के बोल देते हैं ओवरहेड, तो ओवरहेड आ जाएगा। इसके बाद सर जैसे ही ये टोटल हुआ, इसके अंदर से हमारे क्या आएंगे सर, यहाँ पे दो तीन बातें हो सकती है। बाय साइड में अगर देखा जाए तो बाय नॉर्मल लॉस हो सकता है, नॉर्मल लॉस बिक भी सकता है और नहीं भी बिक सकता। नॉर्मल लॉस के बाद क्या हो सकता है, एक हो सकता है एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस भी हो सकता है। कैसे होगा हम आगे पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे। एबनॉर्मल लॉस के बाद हमारा क्लोजिंग स्टॉक हो सकता है। सर क्लोजिंग स्टॉक के बाद क्या होगा सर, इसके अंदर क्लोजिंग स्टॉक के बाद हम बात करें तो हमारा नेक्स्ट प्रोसेस में जो जाएगा, ये process account 1 बनके तैयार, सारी डिटेल सारी जानकारी गिवन होगा। सर इसके बाद क्या है हमारा, सर इसके बाद हमारा पिछले प्रोसेस से आएगा, जिसको मैं नाम क्या दूंगा, सामान आ गया मेरे पास, कहां से आया मेरे पास, प्रोसेस ए से आएगा। यानी सर ये वाला जो यूनिट रहेगा ना, पता है कौन सा यूनिट होगा, ये वाला यूनिट ये होगा, है ना। इसके बाद आगे हम बात करें, आगे क्या आएगा सर, फिर से इसका अपना मटेरियल लगेगा। मैंने कहा था ना जैसे कि मारुति वाले में मैंने हर प्रोसेस में मैं लेके भी गया और उनका अपना मटेरियल भी लग रहा था, यहां इनका अपना मटेरियल लगेगा। अपना मटेरियल लगने के बाद अपना लेबर लगेगा, अपना लेबर लगने के बाद अपना ओवरहेड लगेगा इसका। और जरूरी नहीं कि ये सब कुछ हो, कहीं हो सकता है मे बी ओवरहेड ना हो। फिर से यहां पे एक पर्टिकुलर यूनिट तैयार होगा और यहां पे हो सकता है हमारा फिर से क्या हो, नॉर्मल लॉस, और फिर क्या हो आपका एबनॉर्मल लॉस, और फिर हमारा बचेगा क्लोजिंग स्टॉक, और फिर हमारा होगा नेक्स्ट प्रोसेस।
अगर प्रोसेस नंबर तीन बोला जाए बनाने को आपको, तो प्रोसेस नंबर तीन अगर बोला जाएगा तो सेम ये चीजें रिपीट हो जानी है प्रोसेस नंबर थ्री के अंदर। फर्क इतना आएगा मेरे से, अगर प्रोसेस नंबर तीन बोला जाए तो यहां पे जो प्रोसेस नंबर ए लिखा है ना, अगर मुझे प्रोसेस नंबर सी बोला जाए बनाने को, ये मिक्स हो गया, एक मिनट, अगर मुझे ये प्रोसेस एक और बोल दिया जाए बना के दिखाओ सर, अगले प्रोसेस में जाएंगे तो मैं कहूंगा वेरी सिंपल, सब कुछ सेम रहेगा, बस बनाना क्या है सर, इस बी को क्या कर देंगे हम सी, और यहां पे जो हमारे पास मटेरियल आया है वो कहां से आएगा, और यहां पे जो नेक्स्ट प्रोसेस लिखा है यहां पे लिखेंगे, क्योंकि सी में भेज रहे हैं और कहां आ गया हमारे पास बी से आ गया। और एक प्रोसेस बोल जाए तो सोन चलता रहेगा। आपके एग्जाम में किस टाइप का किस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछा जाएगा वो भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सर एग्जाम में किस टाइप से और किस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, हम क्या-क्या सीखने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर, हाँ क्या-क्या सीखने वाले हैं प्रोसेस अकाउंट के अंदर। हालांकि मुझे पहले बता देना चाहिए लेकिन कोई बात नहीं। प्रोसेस अकाउंट आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा, जिन बच्चों का अभी भी स्टिल डाउट रहेगा अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे ना क्लियर हो जाएगा। सर प्रोसेस अकाउंट के अंदर क्या सिखाओगे? प्रोसेस अकाउंट के अंदर हम कुछ बातों पे फोकस करेंगे। नंबर वन, प्रोसेस अकाउंट बनाना सीखेंगे। इसके बाद हम सीखेंगे normal loss and abnormal loss. इसके बाद लास्ट सीखेंगे हम इक्विवेलेंट मेथड।
इक्विवेलेंट मेथड सीखेंगे। अगर हम इतना पार्ट कंप्लीट करते हैं हमारा प्रोसेस का पार्ट खत्म होता है, जिसमें से हम पहले वाला पार्ट आज खत्म कर लेंगे, दूसरे वाला पार्ट अगली क्लास में खत्म हो जाएगा और इसको एक और क्लास का टाइम देंगे और तीसरे वाला पार्ट उससे अगली क्लास में खत्म कर लेंगे। यहां पे भी लीफो और फीफो मेथड एप्लीकेबल होता है, लेकिन इस वाले में होगा, बाकी किसी में जनरली नहीं होगा। तो process अकाउंट के अंदर क्या था सर, मैंने बताया आपको फॉर्मेट। पहले इस फॉर्मेट में किसी बच्चे को डाउट है कि कौन सा प्रोसेस कैसे जा रहा है, एबनॉर्मल लॉस क्या होता है, नॉर्मल लॉस क्या होता है, ये सारी बातों के लिए मैंने बोला ना कि मैं आपको एबनॉर्मल लॉस कौन से क्लास में लेके जाऊंगा, अगली क्लास में। क्लियर है यहां तक? एक सवाल देख ले इस पे, यहां तक किसी को दिक्कत है तो बताइए, फिर हम एक क्वेश्चन देख के ट्राई करेंगे कि क्या हो सकता है।